यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
omshanti. Godlywood Studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। ईश्वरीय विश्वविद्यालय में जब भी कोई पहली बार आता है तो उसे सात दिन का कोर्स कराया जाता है, परंतु कोर्स के साथ साथ फोर्स भरने की भी अति आवश्यकता होती है ताकि वह फर्स्ट नंबर में आ सके। यह फोर्स भरने की विधि क्या है और फर्स्ट नंबर में आने का तात्पर्य क्या है, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे। और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
omshanti.
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 27 दिसंबर 74 के महावाक्यों के बारे में, जिसका टॉपिक है योगी भव और पवित्र भव द्वारा वरदानों की प्राप्ति। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि वरदाता द्वारा सर्व वरदानों में मुख्य दो वरदान हैं, जिसमें कि सर्व वरदान समाये हुए हैं। वह दो वरदान कौन से हैं? अपने से पूछो कि क्या मुख्य दो वरदान स्वरूप बने हैं, अर्थात योगी भव और पवित्र भव इस विशेष कोर्स के स्वरूप बने हो।
जब भी भी कोई इस विद्यालय के अंदर ज्ञान और योग सीखने के लिए आते हैं तो पहले उन्हें आत्मा, परमात्मा, सृष्टि चक्र की कई प्रकार की नॉलेज दी जाती है और साथ-साथ उन्हें इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय की जो मूल धारणाएं हैं, जिनसे उनके जीवन में अनेक प्राप्तियां हों, उनका जीवन और सशक्त बने, उसके लिए दो वरदान स्मृति में दिलाए जाते हैं।
जी।
पहला पाठ ही है बी होली बी योगी। जब वो योग को अभ्यास करता है, परमात्मा की याद में निरंतर रहने का अभ्यास करता है, तो उसका जीवन पवित्र बनता जाता है, होली बन जाता है। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं यही दो वरदान जो पहले पहले आप सबको मिले, यही अगर प्रैक्टिकल में स्वरूप में आ जाए तो सब वरदान परमात्मा के प्राप्त हो सकते हैं, क्योंकि ये आधार मूल दोनों बातें हैं।
जी।
हम योग कर रहे हैं अपने जीवन को पवित्र बनाने के लिए।
और जितनी पवित्रता मन वचन कर्म की हमारे जीवन में आती जाती है, उतना योग बहुत सहज होता जाता है, योगी जीवन बनती जाती है। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं कि ये जो दो वरदान आदि काल में ज्ञान में आने के समय आपको बताए गए, अगर इसका प्रैक्टिकल स्वरूप बनते जाएं, आगे चल करके इनको और प्रैक्टिकल इसकी गहराई को समझते जाएं, तो अंत समय तक आप इसको फुल पास होकर के फर्स्ट डिवीज़न में आ सकते हैं।
हम्म, जैसे आपने गहराई की बात की तो थोड़ा सा स्पष्ट और करें योगी भव पवित्र भव को।
वास्तव में योगी भव जब हम कहते हैं तो योग लगाने वाले नहीं, माना परमात्मा की याद ही योग है। योग के नाम पर आज तो कई प्रकार के योग प्रचलित हैं दुनिया के अंदर, लेकिन परमात्मा ने जो योग सिखाया सहज राजयोग, विशेष करके परमात्मा की याद में कर्म करते हैं तो कर्म योगी जीवन बन जाती है।
जी।
और कर्म योगी जीवन निरंतर हो, केवल एक घंटे की, दो घंटे की, तीन घंटे की नहीं, लेकिन चलते फिरते उठते बैठते परमात्मा से हमारा बुद्धि का कनेक्शन जुटा हुआ रहे, उनकी शक्तियाँ हमारे अंदर आती जाएं, तो हम जैसे योगी जीवन वाले हो गए। तो परमात्मा हमको कहते हैं योगी भव। और जितना हम योगी बनते जाते हैं, माना परमात्मा से हमारा कनेक्शन जुटता जाता है, उतना हम पवित्र और स्वच्छ बनते जाते हैं। हमारी जो कमी है, कमजोरियां हैं, पुराने विकारी संस्कार हैं, वो समाप्त होते जाते हैं।
जी।
क्योंकि परमात्मा परम पवित्र है, पवित्रता का सागर है, और उसके साथ जुड़ने से, उसके साथ कनेक्ट होने से उसकी शक्तियाँ मेरे अंदर की कमी और कमजोरियों को समाप्त कर देती हैं।
जी।
वैसे भी कहते हैं जैसा संग वैसा रंग।
जी।
तो जब हम परमात्मा के संग बुद्धि से रहते हैं तो परमात्मा जो पतित पावन परम पवित्र शक्ति है, उसकी पवित्रता की शक्तियाँ हमारे अंदर आती जाती हैं।
जी।
तो योगी बनने से हम पवित्र बनते जाते हैं।
जी।
तो इसलिए परमात्मा कहते हैं ये दो वरदान जिन्होंने प्रैक्टिकल स्वरूप में ले आए हैं, वो फर्स्ट डिवीजन में आ सकते हैं, माना आगे जन्म में सतयुग के अंदर उनको ऊंच पद प्राप्त हो सकता है।
हम्म। तो सब परमात्मा कहते हैं कि जो वरदानी मूर्त है वह स्वयं स्वरूप बन औरों को देने वाला दाता बन सकता है।
तीन शब्द परमात्मा के आते हैं, एक दाता, दूसरा विधाता और तीसरा वरदाता।
जी।
जब हम ज्ञान सुनाते हैं, किसी को ज्ञान देते हैं, तो हम दाता कहलाते हैं। और जब ज्ञान के साथ साथ गुणों का भी दान करने लगते हैं और उनको हर प्रकार की प्राप्तियों का अनुभव होने लगता है, तो हम विधाता बन जाते हैं। और फिर जब सहज उनकी जीवन बन जाती है तो जैसे वरदान दिया जाता है।
वो सब गुण, सब शक्तियाँ उसके जीवन में जब आती जाती हैं तो वरदानी बन जाता है। तो परमात्मा हम सब बच्चों को दाता, विधाता और वरदाता जैसे खुद है वैसा अपने बच्चों को समान बनाना चाहते हैं। तो जितनी जितनी हमारे जीवन में योगी और पवित्रता, ये जो दो वरदान हैं, योगी भव पवित्र भव, ये हमारे जीवन में आते जाते हैं, उतना हम वरदानी मूर्त बनते जाते हैं। वरना दूसरों को जो कुछ हम कहेंगे उसके जीवन में उतर आएगा, लेकिन पहले हमारे जीवन में होना चाहिए।
जी। तो सब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि सप्ताह कोर्स का रहस्य इन दो वरदानों में समाया हुआ है। कोर्स अर्थात फोर्स भर जाना, सदा योगी भव और सदा पवित्र भव का फोर्स अर्थात शक्ति स्वरूप का अनुभव नहीं होता तो उसको शक्ति स्वरूप नहीं कहेंगे, लेकिन उसे शक्ति स्वरूप बनने का अभ्यासी ही कहेंगे।
जब तक किसी को आत्मा और परमात्मा का सत्य ज्ञान नहीं है, पहचान नहीं है, तब तक उसका योग यथार्थ नहीं लग सकता। तो योगी भव के लिए ही ज्ञान दिया जाता है। योगी जितना बनना चाहते हैं उसके लिए ज्ञान चाहिए।
जी।
और जब ज्ञान जीवन में स्पष्ट हो जाता है कि मैं एक आत्मा हूँ और वो मेरा पिता परमात्मा है, हम आत्माएं इस चक्र के अंदर पार्ट प्ले करने के लिए आई हैं, परमात्मा इस पार्ट से न्यारा है, वो सदा प्योर है और उस पिता परमात्मा को हमें बुद्धि से याद करना है। उसकी याद से फिर वो जो शक्तियाँ मिलती हैं उससे प्योरिटी आती है, उससे आत्मा बिल्कुल स्वच्छ बनती जाती है, पवित्र बनती जाती है।
जी।
इसलिए पूरे कोर्स का जो सात दिन का कोर्स है उसका सार यही है कि आत्मा पवित्र और योगी बने।
जी।
और जितना जितना वो बनती जाती है उतना दूसरों के लिए वो प्रेरणा स्रोत बन जाती है।
तो सब आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि क्योंकि स्वयं का स्वरूप सदा और स्वतः ही स्मृति में रहता है, जैसे अपना साकार स्वरूप सदा और स्वतः याद रहता है और उसका अभ्यास नहीं करते हो, बल्कि और ही उसको भुलाने का अभ्यास करते हो, ऐसे ही अपना निजी स्वरूप व वरदानी स्वरूप सदा ही स्मृति में रहना चाहिए।
आत्मा ने इस शरीर को धारण किया है, लेकिन इसको कभी भी भूलता नहीं है वो। ये स्वरूप, उसका चेहरा, उसका रंग रूप उसको सदा ही याद रहता है। ऐसे ही परमात्मा कहते हैं जब आप आत्मिक स्थिति में रहने का अभ्यास करेंगे और ये वरदान याद रहेगा कि परमात्मा ने मुझे वरदानी स्वरूप बनाया है, दूसरों को वरदान देने के निमित्त बनाया है, योगी जीवन हमारी बनाई है, तो आपकी योगी जीवन वो स्वरूप।
हम्म।
वरदानी स्वरूप भी सदा नेचुरल स्मृति में रहना चाहिए। आत्मिक स्वरूप भी नेचुरल स्मृति में रहना चाहिए, जैसे ये शरीर का स्वरूप स्वतः स्मृति में रहता है, इसको याद करना नहीं पड़ता है। तो परमात्मा की याद भी एक नेचुरल हो जाए, आत्मा की पहचान, परमात्मा की पहचान, और पहचान के साथ साथ जितना संबंध जुड़ते जाता है उतना सहज नेचुरल उसकी याद बनी रहती है। उसको हम कहते हैं योगी जीवन।
जी। हम्म।
जैसे ये स्वरूप कभी भूलता नहीं, ऐसे आत्मा का निजी स्वरूप और परमात्मा का स्वरूप भूले नहीं, सदा याद रहे।
तो सब इसी से संबंधित परमात्मा कहते हैं कि अपवित्रता का और विस्मृति का नामो निशान न रहे, इसको कहा जाता है वरदानों का कोर्स करना। क्या ऐसा कोर्स किया है?
हमारी पूरी पढ़ाई का सार इन्हीं दो शब्दों में आता है कि हम सबको आत्मा को पावन बनाना है और उसकी विधि है योग। तो जब योगी जीवन हमारी बनती है तो अपवित्रता, विस्मृति स्वतः समाप्त हो जाती है। तो परमात्मा कहता है ये वरदानों का कोर्स माना सब वरदानों का सार इसी दोनों बातों में समाया हुआ है।
जी।
जितना हमारे जीवन में सब वरदान आते जाते हैं, आत्मा प्योर बनती जाती है और उसका नेचुरल योग परमात्मा के साथ जुड़ता जाता है।
जी।
तो योगी जीवन जितनी है उतनी हमारी पवित्रता की स्टेज ऊंची होती जाती है।
जी।
तो अपवित्रता और विस्मृति ये दोनों बातें जब समाप्त हो जाएं तो माना हमारा वरदानों का कोर्स पूरा हुआ।
तो सब आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि जैसे आप लोग सप्ताह कोर्स समाप्त करने से पहले किसी भी आत्मा को क्लास में नहीं आने देते हो, ऐसे ही ब्राह्मण बच्चे जो यह प्रैक्टिकल कोर्स समाप्त नहीं करते तो परमात्मा व ड्रामा भी उनको कौन सी क्लास में आने नहीं देते, अर्थात फर्स्ट क्लास में आने नहीं देते।
हमारे ईश्वरीय विश्वविद्यालय का एक नियम बनाया गया कि जो हमारा संगठन में क्लास चलता है जिसके अंदर परमात्मा के महावाक्य सुनाए जाते हैं, उन परमात्मा के महावाक्यों को समझने के लिए व्यक्ति को अलग से पहले कोर्स करना जरूरी है और सात दिन के अंदर उसको सब बातें स्पष्ट बताई जाती हैं कि परमात्मा इस सृष्टि पर कब आते हैं, कैसे आते हैं, ब्रह्मा बाबा के तन में प्रवेश होकर के ज्ञान दे रहे हैं, तो उसके लिए कोर्स अलग से बिठा करके उनको कराया जाता है और ये सब बातें स्पष्ट बताई जाती हैं। जब उन बातों को पूरा समझ जाता है तो परमात्मा के महावाक्यों को समझना उसके लिए सहज हो जाता है।
हम्म।
इसलिए सात दिन का कोर्स कराने के बाद ही जनरल क्लास के बीच में बिठाया जाता है, ताकि उसके मन में कोई प्रश्न उठे तो उनका समाधान कोर्स में मिल गया, जिससे वो सहज उसको समझ सके।
जी। हम्म, हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं जैसे जब तक उसका कोर्स पूरा नहीं हुआ तब तक आप उसको क्लास में साथ में नहीं बिठाते हो।
जी।
ऐसे ही जो ये कोर्स चल रहा है हमारा संपूर्ण पवित्र बनने का, निरंतर योगी बनने का, अगर ये कोर्स हमारा पूरा नहीं हुआ तो जो सतयुग की फर्स्ट क्लास की सीट है, जो पहले पहले आदि में आने वाले आत्माएं हैं, उस सीट में वहाँ पर आपको भी बिठाया नहीं जाएगा।
जी। जी।
जब ये कोर्स आप पूरा कर लोगे तब आप उस सीट को प्राप्त कर सकते हो।
हम्म।
सतयुग के आदि में आपको श्रेष्ठ पद प्राप्त हो सकता है। तो परमात्मा हम सबको उस कोर्स के साथ इस कोर्स की बात समझा रहे हैं।
और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि फर्स्ट क्लास कौन सी है, वे सतयुग के आदि में नहीं आ सकते। जब आप लोग उनको क्लास में आने नहीं देते तो ड्रामा भी फर्स्ट क्लास का अधिकारी नहीं बना सकता। फर्स्ट क्लास में आने के लिए यह मुख्य दो वरदान प्रैक्टिकल रूप में चाहिए कि विस्मृति या अपवित्रता क्या होती है, इसकी अविद्या हो जाए। तुम संगम पर उपस्थित होना तो ऐसा अनुभव हो कि यह संस्कार व स्वरूप मेरा नहीं है, लेकिन मेरे पास्ट जन्म का था और अब है नहीं। मैं तो ब्राह्मण हूँ और यह तो शूद्रों के संस्कार व उनका स्वरूप है।
ये बहुत गहरी स्मृति चाहिए।
जी।
जब हम अपने आप को संपूर्ण मर्जीवा बना लेते हैं, उस जीवन से, शूद्रपन के संस्कारों से जब हम मर करके नया जन्म प्राप्त किया, ब्राह्मण बने, तो ब्राह्मण जन्म हमारा नया जन्म है संगम का। और इस संगम के समय में अगर कोई अपवित्र संस्कार जो हमारे पास्ट के थे वो इमर्ज हुए, तो परमात्मा कहते हैं ये स्मृति लाओ, ये शूद्रपन के संस्कार हैं, ये मेरे संस्कार नहीं हैं।
थोड़ा और स्पष्ट करें भाई साहब, ब्राह्मण और शूद्रपन।
जब हमारा ये नया जन्म होता है, माना हम ज्ञान योग सीख लेते हैं और ईश्वरीय विश्वविद्यालय के विद्यार्थी बन जाते हैं, तो हमारा जो पास्ट जीवन है, जिसके अंदर हमारा खान पान, हमारा संग, हमारा व्यवहार सब बिल्कुल बॉडी कॉन्शियस वाला है, देह अभिमान वाला है, और उसके आधार से हमारे से कई प्रकार के पाप भूलें होती रहती हैं।
जी।
तो परमात्मा कहता है वो आपका शूद्रपन का जन्म है।
जी।
लेकिन जब आपको ज्ञान मिल गया, जब आपने योग सीख लिया, आपने संकल्प में दृढ़ता लाई और ब्रह्मा की संतान, ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण कहलाए, तो ब्राह्मण जीवन में वो पास्ट वाले संस्कार इमर्ज नहीं होने चाहिए। संगम के संस्कार ब्राह्मण जीवन के संस्कार हैं पवित्रता और योग।
जो दो वरदान परमात्मा से प्राप्त हुए हैं। अगर वो बार बार अपवित्र संस्कार इमर्ज होते हैं तो परमात्मा कहते हैं उन संस्कारों को विस्मृति में ले आओ कि वो पास्ट के संस्कार हैं, वो मेरे संस्कार नहीं हैं, मेरे इस जन्म के संस्कार नहीं हैं, वो शूद्रपन के पिछले जन्म के संस्कार हैं।
हम्म।
जब ये स्मृति रहेगी तब धीरे धीरे आत्मा अपनी संपूर्ण पवित्रता की स्टेज को प्राप्त करेगी।
बिल्कुल, यानी स्वीकार करना पड़ेगा अपने इस जन्म को, अपने जीवन के।
स्वीकार करना है और अपने अंदर दृढ़ता से वो धारणाओं को अपनाना है।
जी।
बार बार ये स्मृति पक्की करनी है कि मेरा ये मर्जीवा जन्म है, ये द्विज जन्म है, मैंने उस जन्म को त्याग करके ये जन्म धारण किया है।
हम्म, और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि ऐसे अपने से भिन्न अर्थात दूसरों के संस्कार हैं, ऐसा अनुभव होना, इसको कहा जाता है न्यारा और प्यारा।
इसी जन्म में मेहनत इसीलिए है क्योंकि इसी जन्म में हमने कई देहमान के कारण गलतियां की हैं, पाप कर्म हुए हैं, और इसी जन्म में उनको भूलना, इसलिए परमात्मा एक बहुत अच्छा शब्द कहते हैं, बीती को बिंदी लगा दो, फुल स्टॉप। जब फुल स्टॉप लगा के दिया तो वो हिसाब पूरा हो गया। अब ये नया जन्म हो गया और इस नए जन्म में अगर वो बातें याद आ रही हैं तो भी गलती है, पाप है। इसलिए इस जन्म के संस्कारों को इमर्ज करो, प्योर संस्कारों को धारण करो, और वो संस्कार अगर कभी-कभी आते हैं तो उनको भुलाने का प्रयास करो।
जी। ऐसा परमात्मा कहते हैं कि जैसे देह और देही अलग-अलग वस्तुएं हैं, लेकिन अज्ञानवश इन दोनों को मिला दिया है, वैसे ही मेरे को मैं समझ लिया है। तो इस गलती के कारण कितनी परेशानी व दुख व अशांति प्राप्त की। ऐसे ही यह अपवित्रता और विस्मृति के संस्कार जो मेरे अर्थात ब्राह्मणपन के नहीं, लेकिन जो शूद्रपन के हैं, उनको मेरे समझने से माया के वश व परेशान हो जाते हो, अर्थात ब्राह्मणपन की शान से परे हो जाते हो।
बहुत अच्छा उदाहरण है, क्योंकि हम सब आत्माएं अपने आप को भूल गए कि मैं आत्मा हूँ। देह और देही, देही माना आत्मा और देह ये शरीर।
जी।
तो जब विस्मृति हो गई कि मैं आत्मा, तो मैं इस शरीर को समझ लिया। जब भी कोई बोलते हैं तो जैसे समझते हैं मैं पढ़ा लिखा हूँ, मेरा ये नाम है, मेरा ये पद है, शायद मैं ही ये हूँ। तो परमात्मा कहता है तुमने मेरे को मैं समझ लिया, ये शरीर मेरा है और उस मेरे को मैं समझ लिया, ये विस्मृति ही दुख का कारण बन गई।
जी।
ऐसे ही जो अपवित्र संस्कार हैं, अगर वो समझते हो ये मेरे संस्कार हैं, तो परमात्मा कहता है यही परेशानी का मूल कारण है, यही आपके विकारों की उत्पत्ति का कारण, यही माया है।
जी।
अब इस पर जीत प्राप्त करने के लिए इस बात को भूलना पड़ेगा, इसको मिलाओ नहीं, ये आपके ब्राह्मण जीवन के संस्कार नहीं है, ये शूद्रपन के संस्कार हैं, पास्ट जीवन के संस्कार हैं। जब ये स्मृति रहेगी तो जैसे देह और देही अलग है, भूल से एक समझ लिया, ऐसे ही भूल जो हो रही है, हम अपने संस्कारों को, बीते हुए जन्म के संस्कारों को समझ रहे हैं ये मेरे संस्कार हैं। तो परमात्मा कहता है इसकी विस्मृति हो जाए, ये मेरे नहीं है।
बिल्कुल।
ये कोई भी विकारी संकल्प, विकारी स्वप्न आते हैं तो ये समझो ये शूद्रपन के आ रहे हैं, मुझे इस पर विजय प्राप्त करनी है, मेरा ये नया जन्म है, ब्राह्मण जन्म है।
जी।
तो जब ये स्मृति रहेगी तब हम पास्ट के संस्कारों को भुला सकते हैं, उन पर जीत प्राप्त कर सकते हैं।
वैसे परमात्मा कहते हैं कि अब व्यक्त द्वारा अव्यक्त मिलन सदाकाल तो हो नहीं सकता, इसलिए आने के बाद जाना होता है। अव्यक्त रूप में अव्यक्त मुलाकात तो सदाकाल की है।
जब परमात्मा से हम अव्यक्त रूप में मिलने के लिए आते हैं तो अव्यक्त परमात्मा का, बाप दादा का अवतरण दादी जी के तन में होता है और ये कुछ समय के लिए होता है, दो घंटा, चार घंटा, छः घंटा, और उसमें बच्चे हजारों में मिलने वाले होते हैं, तो उनको टर्न के अनुसार पाँच मिनट, दस मिनट, आधा घंटा मिलता है।
जी। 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 हाँ जी।
ये सदा काल का मिलन तो नहीं हुआ ना, क्योंकि ये व्यक्त में कितना समय परमात्मा आपसे बात करेंगे।
हाँ जी।
लेकिन जब आप अव्यक्त स्थिति में रहेंगे और अपनी अव्यक्त स्थिति बना करके परमात्मा से मिलेंगे तो वो तो सदा अव्यक्त हैं। तो अव्यक्त रूप में परमात्मा से सदा काल का मिलन हो सकता है। व्यक्त में थोड़े समय के लिए परमात्मा का अवतरण हुआ, आप आए, आपको दृष्टि दी, आपको दो वरदान बोल दिए, पाँच दस मिनट मिलन हुआ।
जी।
लेकिन अगर सदा काल का मिलन बनाना है तो आपको अपनी अव्यक्त स्थिति बनानी होगी। और जितना हम व्यक्त और व्यर्थ से मुक्त रहेंगे उतनी हमारी अव्यक्त स्थिति बनती जाएगी।
हम्म।
और अव्यक्त स्थिति के आधार से हम अव्यक्त मिलन सदाकाल का अनुभव कर सकते हैं। ये अव्यक्त मिलन ही वास्तव में योग है, क्योंकि इसके द्वारा हम परमात्मा से रूह रिहान करते हैं, उनकी शक्तियों का अनुभव करते हैं, उनके प्यार की पालना का अनुभव करते हैं।
हाँ जी।
तो परमात्मा कहते हैं ये तो आप बच्चे सदाकाल कर सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको अव्यक्त स्थिति बनानी पड़ेगी।
बिल्कुल। हम्म, और उसके लिए हमें पवित्र और योगी भव इस वरदान को स्वरूप में लाना पड़ेगा। बस अब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि निश्चय की सदा विजय है।
विशेष स्नेह का मुख्य कारण नए बच्चे सदा अव्यक्त मिलन मनाने की मेहनत में रहते हैं। अव्यक्त रूप द्वारा व्यक्त रूप से किए हुए चरित्रों का अनुभव करने के सदा शुभ आशा के दीपक जगाए हुए होते हैं। ऐसी मेहनत करने वालों को फल देने के लिए बाप दादा को भी विशेष याद स्वतः ही आती है।
कि नए नए बच्चे बाबा के सामने आते हैं तो उनकी बड़ी लगन रहती है कि मैं बाबा की एक सेकंड के लिए भी दृष्टि प्राप्त करूं, कुछ वरदानी बोल सुनूं।
जी।
बहुत भावना और बहुत मेहनत के साथ कितनी दूर दूर से मिलने के लिए बाबा के सामने आते हैं। तो बाबा का भी ऐसे बच्चों से विशेष स्नेह रहता है और ख़ास उनको समय देते हैं। तो बाबा कह रहे हैं कि मेरे बच्चों के जो स्नेह के संकल्प हैं और व्यक्त में उस व्यक्त का अनुभव करना चाहते हैं।
जी।
अव्यक्त बाप दादा आए हैं तो सोचते हैं बच्चे कि जो साकार में बाबा ने अनुभव कराए हैं, अभी अव्यक्त जब व्यक्त में आया है तो वो अनुभव मैं करूं। और उसके लिए इतनी मेहनत करते हैं, उसी भावना से बाबा के महावाक्य सुनते हैं, दृष्टि लेते हैं, वरदान सुनते हैं।
हाँ जी।
तो बाबा को भी आता है कि ऐसे व्यक्त में आए हुए बच्चे जो मेरे से सन्मुख मिलने के लिए आए हैं, मैं इन बच्चों को खूब भरपूर करूं और वो अनुभव कराऊं। लेकिन ये अनुभव सदा काल के लिए नहीं हो सकता।
हाँ जी।
थोड़े समय के लिए तो बाप से मिल सकते हैं, वरदान ले सकते हैं, लेकिन सदा काल अगर मिलन मनाना है तो उसके लिए अव्यक्त स्थिति बनानी पड़ेगी।
हाँ जी।
और जब अव्यक्त स्थिति हमारी बनती जाएगी, जितना हम व्यर्थ और व्यक्त बातों से परे रहेंगे, उतना उस अव्यक्त स्थिति द्वारा अव्यक्त मिलन का अनुभव होगा।
हाँ जी।
अव्यक्त वतन के अनुभव हमारे को बहुत अच्छे हो सकते हैं, लेकिन वो तभी होंगे जब हम अव्यक्त स्थिति में रहने का अभ्यास करेंगे।
हम्म।
तो परमात्मा अभी हम सबसे ये चाहते हैं कि व्यक्त में तो मिलन बहुत थोड़े समय का हो सकता है और अव्यक्त में सदा काल का हो सकता है।
जी। हम्म।
इसलिए अभ्यास ये करो कि आप जब अव्यक्त स्थिति को बढ़ाओ और बढ़ाते बढ़ाते सदा काल का ये मिलन का अनुभव करो।
ऐसा आज हमने पवित्र और योगी कैसे बने और कैसे अपने जीवन के अंदर समस्त बुराइयों से और सभी कमी कमजोरियों से मुक्ति प्राप्त करें, इन विधियों को समझा। भाई साहब, इस स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि जो वरदानी मूर्त हैं वह स्वयं स्वरूप बन दूसरों को दान देने वाले दाता बन सकते हैं। इसलिए मुख्य दो वरदान यानी पवित्र भव और योगी भव, इन दोनों के स्मृति स्वरूप हम सभी को बनना है। परमात्मा ने कहा कि जैसे देह और देही दोनों अलग-अलग हैं, परंतु अज्ञानतावश हमने दोनों को एक कर दिया है, वैसे ही अपवित्रता के संस्कार भी माया के संस्कार हैं, ब्राह्मणों के नहीं। ऐसे न्यारे और प्यारेपन की स्मृति में रहना है।
दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। omshanti.
मुख्य सार, मुख्य दो वरदान जिसमें सर्व वरदान समाये हुए हैं, योगी भव और पवित्र भव। फर्स्ट क्लास में आने के लिए विस्मृति या अपवित्रता क्या होती है, इसकी अविज्ञा हो जाए। न्यारा और प्यारा, ऐसा अनुभव हो कि ये संसार व स्वरूप मेरा नहीं है, लेकिन मेरे पास्ट जन्म का था और अब है नहीं। इसको कहा जाता है न्यारा और प्यारा। पहला पाठ पवित्र भव व योगी भव को प्रैक्टिकल स्वरूप में लाने से बाप समान और बाप के समीप आने के अधिकारी बन सकते हैं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।